साथियों, मैं आपका दोस्त DEEPANKAR SAMADDAR, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका बिजनेस ग्रोथ एसोसिएट। आज NIDHI COMPANY और SAHUKARI LICENCE के काम के बीच के DIFFERENCE को बताने के लिए आया हूं। सबसे पहला DIFFERENCE क्या है ये जानते हैं। एक बात बता दूं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। ये मेरा अधिकार बनता है आप लोगों को फ्री इंफॉर्मेशन और नॉलेज देने का कि मैं आपसे जुड़ा रहूं। तो ध्यान दीजिए, सबसे पहला DIFFERENCE क्या है, NIDHI COMPANY को सिर्फ मॉर्गेज लोन और गोल्ड लोन देने का अधिकार है। साहूकारी वाला बिना UNSECURED LOAN भी दे सकता है और उसके अलावा वो चाहे तो कोई चीज सिक्योरिटी में भी ले सकता है। तो यहाँ इंडिपेंडेंस आ जाता है। दूसरी चीज, NIDHI COMPANY अपना जो ऑफिस है, जो पहला ऑफिस है registration के बाद में, उस पहले ऑफिस से ही तीन साल तक मिनिमम ऑपरेट करना पड़ेगा। वो मल्टीपल ऑफिसेस खोल नहीं सकता। तो इसका मतलब उसका फैलाव लिमिटेड है। और ये SAHUKARI LICENCE जो है उसके लिए जो भी ऑफिस तय किया गया है, ऑफिस एक निमित्त मात्र है। वो जो एरिया दिया गया है तहसीलदार के द्वारा, जो उनके लाइसेंस में मेंशन्ड है, उस पूरे एरिया पे काम कर सकता है, जा जाके काम कर सकता है। साहूकार एक सिंगल व्यक्ति होता है जिस जो कि काम करता है, और NIDHI एक कंपनी होता है। कंपनी का लायबिलिटी लिमिटेड होता है और जो इंडिविजुअल पर्सन रहता है उसका लायबिलिटी अनलिमिटेड रहता है। तो NIDHI COMPANY का लायबिलिटी लिमिटेड, साहूकार का लायबिलिटी अनलिमिटेड। NIDHI COMPANY का इंटरेस्ट रेट कम होता है, साहूकार का इंटरेस्ट रेट ज्यादा होता है। NIDHI COMPANY का इंटरेस्ट रेट जो मैक्सिमम आज के दिन जाता है वो लगभग बीस परसेंट के आसपास मैक्सिमम जा सकता है। साहूकारी का रेट जो एवरेज जाता है चौबीस परसेंट और उससे ज्यादा भी कई बार चला जाता है। NIDHI COMPANY को हंड्रेड परसेंट NIDHI रूल्स के अकॉर्डिंगली काम करना पड़ता है, जो कि हमारे देश के राजपत्र में लिखा हुआ, भारत के राजपत्र में नोटिफिकेशन में लिखा हुआ, उसके सारे रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। जब जब रूल्स में चेंजेस आएगी इनको फॉलो करने पड़ेंगे। यहाँ पर केवल लोकल law, साहूकारी एक्ट ही फॉलो करना है, बहुत सारे नियम कानून नहीं है। मतलब इजीली काम करता है क्योंकि सिंगल व्यक्ति काम करता है। नेक्स्ट ये है, NIDHI COMPANY एक बार फॉर्मेशन हो गई तो आपको जो कंप्लायंस करने रहेंगे वो काफी सारे कंप्लायंस होते हैं, और वो कंप्लायंस भी करने में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि कंपनी है तो कंप्लायंस होगा, ट्रांसपेरेंसी रहेगी। साहूकारी वाले लोगों को सिर्फ कुछ डॉक्यूमेंट मेंटेन करने पड़ते हैं, बहुत ज्यादा कंप्लायंस नहीं है। NIDHI COMPANY अनलिमिटेड पीरियड के लिए जब तक आप कंप्लायंस करते जाते हैं और जब तक आप अपने तरफ से बंद नहीं करते हैं, आप परफेक्ट होते हैं। साहूकारी वाला जो काम है वो सिर्फ एक साल के लिए रहता है, उसके बाद आपको रिन्यूअल में लगाना पड़ता है। तो ये जो DIFFERENCE है NIDHI और SAHUKARI LICENCE के लिए है। मैं आपको बता दूं, अगर आपको UNSECURED LOAN देने का भी मन है और सिस्टमेटिकली आप कंपनी के फॉर्मेट में भी रहना चाहते हैं तो एक तरफ NIDHI COMPANY ले लीजिए और दूसरे तरफ साहूकारी लाइसेंस भी ले लीजिए। एक चीज और बता दूं, NIDHI COMPANY तीन साल के बाद में दो ब्रांचेस और केवल जानकारी देकर खोल सकती है, और बहुत सारे ब्रांचेस केवल उसी राज्य के अंदर में, जो भी करेगी NIDHI उस राज्य के अंदर में करेगी, वो ओपन कर सकती है परमिशन लेकर। बट साहूकार केवल अपने जगह पर ही बैठ सकता है और वो खुद दौड़कर जितना काम कर पाएगा वो कर पाएगा। तो साहूकारी में फ्यूचर स्कोप लिमिटेड है, NIDHI में फ्यूचर स्कोप बहुत ज्यादा है। साहूकार वाला कभी भी आगे एन बी एफ सी नहीं बन सकता, लेकिन NIDHI COMPANY ऑटोमेटिकली एन बी एफ सी है और फ्यूचर में NIDHI COMPANY बैंक जरूर बन सकता है। तो अगर आपको दोनों फायदे चाहिए, UNSECURED LOAN भी चाहिए, इधर आप सिक्योर्ड लोन भी चाहते हैं, तो NIDHI रखिए, जरूर रखिए। वो आपको corporate लुक देगा, corporate काम कर पाएंगे, उसमें भी प्रॉफिट बहुत ज्यादा है। मेरी एक सौ पचास परसेंट प्रॉफिट वाली वीडियो जरूर देखिएगा। तो NIDHI जो है वो जरूर रखिए अगर आप पॉसिबल है तो, और साथ में अगर अनसिक्योर्ड की इच्छा रखते हैं तो साहूकार भी एक लाइसेंस ले लीजिए। आप दोनों कॉम्बो अगर कर जाते हैं तो बेहतरीन चांसेस बनेंगे फ्यूचर के लिए, आगे बैंक वैंक बना सकते हैं। अगर नहीं भी बनाते हैं तो NIDHI बेहतरीन कंसेप्ट है, साथ में साहूकारी आपको कॉम्प्लीमेंट करेगा पर्सनल लोन देने के लिए। आपको ग्रुप लोन देना है तो भी दे दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आपको लोन देना है और उस पर ब्याज लेने हैं। तो दोस्तों ये बहुत यूजफुल इंफॉर्मेशन और ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, दोनों चीजें गजब हो जाएगा। तो आपकी इच्छा है, मैं आपको बताऊं, आप कमेंट बॉक्स में जो लिखेंगे मैं हमेशा तैयार हूं उसका जवाब देने के लिए। अगर आप डिसाइड करते हैं कि मुझे ये काम करना है और आप कमेंट बॉक्स में लिखते हैं कि सर मुझे ये फॉर्मेशन करना ही करना है, आप बताइए हमको क्या करना है, तो मैं उसके लिए पूरा हेल्प करने के लिए तैयार हूं। और केवल इंफॉर्मेशन चाहिए तो भी कमेंट बॉक्स में लिखिए, वहां पर जवाब जरूर आ जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका सुनने के लिए। फिर से बता दूं, सब्सक्राइब मेरा अधिकार है, आपसे जुड़े रहने का, जरूर करिएगा।